हेलो वीवर्स वैलकम बैक टू माई चैनल वीवर्स इस लॉकडाउन में छोले बटूरों का दिल तो हर किसी का चाहर होगा तो क्यों ना हल्दी नाम जैसे सॉफ्ट स्पंजी बिना तेल के बटूरों की रेसिपी मैं आप से शेर करूं आप भी इसे घर पर बना कर खा सकते है बिलकुल कोई पहचान नहीं पाएगा कि रॉस्टेंट के हैं घर के अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब का बटन जरूर कीजिए और यह जो बैर आइकन है आप इसको भी दबा लीजिए से मेरी नहीं वीडियो का नोटिपिकेशन बिलता रहेगा वीवर्स घर भे हम इस छोले बटूर की रेसिपी बनाना स्टार करते हैं जिसके लिए हमें काबूली चैनल चाहिए होगा जो कि आपको किसी भी किराने स्टोर से मिल जाएगा असानी से और इसे हमने रात को भीगो दिया था यानि आपको रात भर इसे पानी में भीगो के अगर आपके बास टाइम ना हो तो आप तीन घंटे से भीगो लीजी अभी से वाश करके इसमें हम वन टीस्पून सॉल डालेंगे और वीवर्स क्यूंकि रेस्टोरेंट स्टायल बना रहे हैं तो काला रंग जो होता है लोग इसमें आमला डालते थे लेकिन हम इसके अंद गलाने के लिए हाफ टेस्पून हम इसमें बेकिंग सोडा डालेंगे बस इसे कवर करके इतना ही पानी आपको डालना है और चार से पांच विसल या इस पर आपको बॉयल करना है अब हम भटूरे का आटर दयार कर लेते हैं डो जिहां जिसके लिए हमने दो कप मैदा यानि अजिए यह किसी भी आपकी किरान स्टोर से मिल जाएए असे हमने 2 कप मैदा लिया है विसमें हाफ कप हमें सैमले यानि सूजी लिय इसको ज़रूर डालेंगे इससे बहुत ही क्रंची साले बाटूरे बनते है हमारे बाटूरे और इसमें हमने दही लिया 1 फॉर्थ टी सु थोड़ी देरी से 2-3 मिनटी से रखके हम इस पर इसका आटा तयार कर लेंगे अच्छी से आतों को मसल के और बहुती सौफ बिल्कुल धाबय स्टाइल बना है अब हम चोले हमारी जो बॉयल हो रहा है इसकी हम तलका तयार कर लेते इसके लिए एक प्यास लिए तीन हरी बस इनको हमें साथ पेस्ट पना लेना है मिक्से ग्रैंटर में इसका प्यास को अनियन को और अध्रक को पीसके पेस्ट पना लेना है देखिया हमें कोई अलग अलग भी नहीं डालना बहुत ही जल्दी बन जाते हैं छोले बस थोड़ा सो आयल यानी वन टेबल स्पून के बस इसके अध्रक है उसके डाल दिया यानी के इसको घिस लिया था हमने बस जैसे ही जोड़ा सौधय करें के से बस हमारा जो पेस्ता अनियन टोमाटर का और अध्रक का इसको हम अच्छे से मिक्स करके डाल देगे कम टाइम में भी छोले बनकर तयार होंगे आप खाते रह वीवर्स आपर एक बात का जिक्र करते चले कि हमारे एक चैनल देख भाई देख भी आप उस पर जाकर और भी नई नी वीडियो से एक्स्प्रोर कर सकते हैं और देखिए इसमें आदे इंच का जा दाल चीनिका टुकुड़ा और एक हमने बड़ी लाइची भी डाली है आपको चोले बटूरे कही टेस्ट मिलेगा हमारे पास चैनल मसाला रखा हुआ था इसलिए हम इसके अंदर डालने वाले हैं अगर आपके पास नहों तो भी आप इसे यही टेस्ट बनाएं के बखा सकते हैं यहां पर आप सौंफ का पौडर भी डाल सकते हैं दो टेबल काफी अचा से भूना है विबल सकते हुए ये आपको बाहले है आपको ठाइम लेगा लेकिन अपको बूनाई बहुत चैनल मिली पारी कि हम इसके खाय को भी टेस्ट लो automatि सबपा प्राह प्रशा है यहां कि असा टेस्ट करते हैं पर फिल्पर्स स्लिए रखा हमार चोले ब आप चाहें तो थोड़े टाइट भी डख सकते हैं और इसके पानी को रिंस करके हम इसमें डाल दिया है बस हमारे तरके के साथ हमारे छोले दो मिनट और पकाएंगे आप में अजिचन करके हैं तो हमने इसमें बस प्र हो दे करके में आलू को बारी जाले हैं हमने जुरो में दिखाएं इसमें पısुच比 handful के मिच में से और यह करने दोल देना है गलते हैं अलु को साथ इसे बहुत ही अच्छा फ्लेवा राता है बस हमारे छोले बनकर तयार है अब हम भटूरे बना लेते हैं जो कि हमारा आटा लग गया है से एक घंटा हो गया है वे बस अगर आप और नाइट यह रात भर रात को बून कर रखेंगे आटे को तो अब बनाएंगे कृड़ा कर लोगे से घंटा मे पील राता है कि दूल चाहिता होगे बना लेगे युडरा की बहुंत करें किनार रखना है उटअ कर ना एक भेर को दो बना दो बड़ी कलाई में बड़ी कलाई में हाफ ओयल लिया है बस इस तरीके से डालिया और आप कर्ची से डालते रहेंगे तो आपका भटूरा खुद बाखुद फूल जाएगा यह देखिए कितना फलफी भटूरा हमारा बना है हुई बहुत ही सॉफ्ट है और सुची की वज़ा से थोला करंची भी बैठेगा नहीं है यह मारा बटूरा बन गया है बस वन बाई वन हम इसके अंदर बटूरे बना के त्यार कर लेते हैं वीवर्स हमारे चैनल पर छोले बटूरी की रेसिपी पहले भी डली हुई है जिसका लिंक में आपके रिस्रिप अब इसको भी निकाल लेते हैं और ऐसे हम अपने सारे बटूरो को फ्राइ कर लेंगे गर्मा गरम सर्फ करेंगे देखिए बस आपको ऑईल को इसको पर डालते हैं लेकिते कम तेन में भी बटूरो को कितने अच्छी से फुलाया है यह देखिए बहुत ही अच्छी हमारे अच्छी हमारे सॉफ्ट बने हैं फ्लफी और जो हम इसे तोड़ेंगे तो इसके अंदर अपको आयल बिल्कुल भी नहीं दिखेगा बहुत ही बहुत ही बहुत ही इसको ड्राइ बटूरे बने हैं देखिए तोड़कर मापको दिखा देखिए इसकी फर्मेंटेशन अंदर देखिए जो दही डाला था हमने इसे बहुत ही टेस्टिंग जरूर टेए कि जगर वीवस अपनी फैमिली और फ्रेंस में मेरी वीडियो को शेर कीजिए था इंक्यू फूर वाचिंग